अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे फजी ब्राउनीज़। ये बहुत ही मज़े की ब्राउनीज़ बनती है, इजी तरीके से बताऊंगी। सबसे पहले इसके पैन को ऑयल से ग्रीस कर लिया है और बटर पेपर लगा रही हूँ। ये आपने पहले इस तरह पैन को तैयार करके रखना है। ये एट बाई एट इंच का पैन है। ये मैंने Milk chocolate लिया 200 ग्राम, कुछ इसके ऊपर वो क्यूब्स मैंने काट लिए लगाऊंगी, कुछ इसके अंदर ऐड करूँगी। Cooking oil क्वार्टर कप और Butter मैंने लिया है आधा कप। ये होममेड Butter है। सॉस पैन में इस तरह पानी डाल के चूल्हे पे रखें और किसी बाउल, हीट प्रूफ बाउल के अंदर डाल के आपने इसको मेल्ट कर लेना है मक्खन और चॉकलेट को। और दूसरा तरीका भी मैं आगे आपको बताती हूँ, आप उस तरीके से भी कर सकते हैं। ये टोटल 200 ग्राम इसके अंदर चॉकलेट जाएगी। कुछ मैंने क्यूब्स काट लिए हैं जो ऊपर लगाऊंगी, कुछ इसके अंदर ऐड किए हैं। और इस रेसिपी में टोटल Butter जाएगा 3/4 कप। ये मैंने आधा कप Butter लिया और क्वार्टर कप मैंने Cooking oil लिया है। ये ज़्यादा बेस्ट Butter से ही बनती है। आप इस तरीके से लो आंच पे तवा रखें चूल्हे पे और इस तरह स्टील का कोई बर्तन लें, इस तरीके से भी मेल्ट कर सकते हैं। इसको डायरेक्ट कभी भी चूल्हे पे रख के ना इस तरह करें, तवे पे रख के कर सकते हैं। और ये जो दूसरा तरीका ये है, ये सबसे बेस्ट है। ये बाउल वो उबलते हुए पानी में रखें और इस तरह मेल्ट कर लें। इसको मैं ओवन में बेक कर रही हूँ ब्राउनीज़ को। 180 पे मैंने ओवन को प्री हीट कर लिया है। ये तीन इसके अंदर अंडे जाएंगे और जब भी आप अंडे को तोड़ के डालें, अलग बाउल में तोड़ के फिर आप इसके अंदर ऐड करें, ताकि अगर अंडा ख़राब निकले तो सारे अंडे ख़राब ना हों। इस तरह मिक्स कर लेना हाथ से ही। अब इसके अंदर ये Sugar जाएगी पिसी 1 कप और Brown sugar इसके अंदर जाएगी आधा कप या और 1 टीस्पून इसके अंदर जाएगा Vanilla essence. इसको इस तरह हाथ से ही मिक्स करना है। और जो वो मिक्सर बनाया हुआ है Butter और उसका चॉकलेट का, ये अगर आपके पास चॉकलेट नहीं है तो फिर आप इसके अंदर Cocoa powder भी आधा कप डाल के इस तरह Butter के अंदर भी आप कर सकते हैं मेल्ट करके। अब इसको मिक्स करना है। अगर आप इसको पतीले में बेक करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। और जब इस तरह तैयारी करने लगें तो उसको भी आप पहले प्री हीट कर लें। ये क्वार्टर कप मैंने नमक लिया है और 3/4 कप ये है मैदा, पौना कप। इसको मैंने छान लिया था, इसके अंदर डाल दिया और आधा कप Cocoa powder. इसके अंदर ये ब्राउनीज़ के अंदर बेकिंग पाउडर नहीं जाता, सिर्फ इन चीज़ों को इस तरह हैंड से ही मिक्स करना है। अच्छी तरह मिक्स करके ये हो चुकी है, अब इसको पैन में डालना है और इसको बेक कर लेना है। और इसकी बेकिंग टाइम है इसकी 25 से 30 मिनट। अगर आप पतीले में करें तो आप वो 20 मिनट पे भी देख सकते हैं, उसमें ज़रा जल्दी हो जाता है। और ये जो मैंने क्यूब्स काट के रखे हैं चॉकलेट के, ये फजी ब्राउनी है, ये मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसके अंदर चॉकलेट चिप भी डाल सकते हैं। 180 पे मैंने ओवन को प्री हीट कर लिया, अब उसके अंदर वो बेक कर रही हूँ। अब ये बेक हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। अब इसको इससे निकाल के इसको कटिंग आपको मैं आगे कट करके दिखाती हूँ कि किस तरीके से इसको कट करना है। थोड़ी सी ठंडी हो फिर आप काटें, ये भी गरम गरम है। आपने पानी गरम कर लेना है, किसी बर्तन में पानी गरम डालें और उसके अंदर आपने छुरी को डिप कर देना है जिसके साथ इसको कटिंग करनी है, ताकि वो इजीली कट जाए सही स्मूथली। ये मैंने गरम गरम पानी इसके अंदर कप के अंदर डाला और उसके अंदर छुरी को डिप कर दें और फिर टिश्यू से साफ़ करके, गीली गीली के साथ नहीं, उसको निकालें, इस तरह साफ़ करें और फिर कट करें। जब भी कोई चॉकलेट केक और इस तरह कोई भी चीज़ हो तो आप इस तरीके से कटें, वो बहुत ही क्लीन नीट क्लीन कटेगा सफाई से। आपको मैं दिखाती हूँ, आप इसको बनाएं, एंजॉय करें, ये बहुत मज़े की बनती है और इजी तरीके से भी मैंने बताया है। ये पतीले में भी इजीली बेक हो जाती है, ये आप देख सकते हैं। आप इसको बनाएं, ट्राई करें। ये जो ऊपर चॉकलेट डाली है ये मेल्ट होके ये बहुत मज़े की बनी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।